तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दोस्तों हमारी जो सीरीज चल रही थी वो चल रही थी कंपनी लॉ की, ठीक है दोस्तों, जो हमारी 4thsemesterexam का फर्स्ट सब्जेक्ट है जिसका कोड है 4001। देखिए दोस्तों, अब से पहले हमने short questions, very short questions already, अ, कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस भी हमने अपलोड कर दिए हैं, वो जाकर के आप हमारी प्लेलिस्ट में देख लीजिए, जो प्लेलिस्ट है कंपनी लॉ के 4001 के नाम से। आज का हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, ये लॉन्ग क्वेश्चन भी हो सकता है और शॉर्ट क्वेश्चन भी बन करके आ सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं क्या है क्वेश्चन है हमारा, फॉस बनाम हरबोटल का नियम, rule in Foss versus Harbottle. ये एक, अ, वाद है जो बहुत ज़्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है इस एग्जाम के माध्यम से, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं कि क्या है ये वाद। देखिए, फॉस बनाम हरबोटल के इंग्लिश वाद में यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया कि कंपनी विधान का यह एक सामान्य नियम है कि बहुमत वाले सदस्यों द्वारा लिया गया निर्णय अल्पमत के सदस्यों को मान्य करना ही होगा। बहुमत क्या है और अप-, अल्पमत क्या है, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना दी है, जाकर के वेरी शॉर्ट वाली बहुमत का सिद्धांत वाली वीडियो को आप देख लीजिए, ठीक है, वहां से समझ में आ जाएगा। आगे है, यदि कंपनी के निदेशक गण अंतर नियमों द्वारा प्रदत्त अधिकार शक्ति के अंतर्गत कार्य करते हुए कंपनी को आंतरिक प्रबंध व्यवस्था का संचालन कर रहे हों तो न्यायालय केवल इस आधार पर उनके कार्यों में हस्तक्षेप नहीं कर सकेगा कि उनकी नीतियों के विषय में कंपनी के सदस्यों में आंतरिक मतभेद है। कंपनी प्रशासन के इस सुस्थापित नियम को भलीभांति समझने के लिए फॉस बनाम हरबोटल 1843 के बाद में तथ्यों पर प्रकाश डालना उचित होगा। मतलब कि जो बहुमत हो, बहुमत का सिद्धांत होता है, मतलब कि कंपनी में एक पक्ष होता है बहुमत का, एक पक्ष होता है अल्प बहुमत का। इसको आप कैसे समझ सकते हैं? ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि एक कंपनी है और उसमें जो कंपनी के जो पार्टनर हैं, शेयर होल्डर्स हैं, वो 100 हैं, तो 100 में से दो अस्सी लोग हैं वो एक, अ, मत पर टिकते हैं और 20 जो हैं वो एक मत पर टिकते हैं। जैसे कि माना कि उन्होंने कोई एक रूल बनाया, उस रूल को पास करने के लिए 80 लोग चाहते हैं कि वो पास हो जाए, 20 लोग चाहते हैं कि वो ना हो, ठीक है। तो इसमें क्या कंडीशन है, अब जो 20 लोग हैं उन्होंने पास नहीं, उनका तो पास नहीं होगा ना, ये तो रूल है कंपनी का, ठीक है, पहले से कंपनी अधिनियम का रूल है। लेकिन फिर भी अगर जो 80 लोग हैं अगर वो कोई इलीगल वर्क करते हैं तो जो 20% लोग हैं वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। ऐसा ही हुआ है इस रूल में, ठीक है। चलिए देखिए, इस वाद में एक कंपनी के दो अंशधारियों ने पांच निदेशक निदेशकों के विरुद्ध एक आरोप लगाते हुए बाद सं-, संदिग्ध संस्थगित किया कि उन्होंने मिलकर अनेक कपटपूर्ण कार्य और अवैध व्यवहार किए गए थे, जिनके कारण कंपनी को संपत्ति का दुरुपयोग और अव्यय हुआ था। इन दोनों अंशधारियों ने न्यायालय से यह प्रार्थना की कि उक्त निदेशकों के विरुद्ध कंपनी को हानि हुई क्षतिपूर्ति कराने के लिए डिक्री दी जाए। न्यायालय ने प्रतिवादियों द्वारा दिए किए गए उन संव्यवहारों के संबंध में वाद अस्वीकार कर दिया, जिनकी पुष्टि करने का अधिकार अंशधारियों के बहुमत को प्राप्त था। इस वाद में निर्णय देते हुए न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि इस प्रकार के मामलों में निगमित कंपनी को, जो चल, चलित कंपनी है, को स्वयं ही अपने नाम के नाम से वाद प्रस्तुत करना चाहिए, न कि उसके किसी अंशधारी या सदस्य द्वारा। इसका कारण यह है कि प्रतिवादियों के आचरण में क्षति न केवल वादियों को हुई है, बल्कि पूर्ण संपूर्ण कंपनी को हुई थी। अतः कंपनी द्वारा वाद लाया जाना ही उचित होगा। देखिए, उन्होंने जैसे कि सपोज करो कि उसमें किसी कंपनी में दस निदेशक हैं, दस निदेशक हैं, सपोज करो कंपनी में जो है वो दस निदेशक हैं, दस में से जो आठ लोग हैं वो कार्य कर रहे हैं, ठीक है, कंपनी घाटे में जा रही है, दो जो हैं वो उनकी उससे रीति मतलब कि जो उनकी नीति है उससे क्या है वो राजी नहीं है। वो कहेंगे कंपनी को तुम्हारे जो तुम कृत्य कर रहे हो उनसे जो कार्य कर रहे हो निर्णय ले रहे हो उनसे घाटा हो रहा है, इसको बदलो। आठ कह रहे हैं नहीं हम नहीं बदलेंगे, जो तुमसे करे जाए कर लो। ये जाए जाएँगे, दो जो हैं ये गए किसके पास में, कोर्ट के पास। कोर्ट ने कहा कि भाई इस वाद को स्वीकार नहीं किया जा सकता क्योंकि तुमने इन आठों के खिलाफ तहरीर दिया, भैया तुम्हें इसको पूरी कंपनी के खिलाफ देनी चाहिए, कंपनी इसमें ये रोल अदा होगा, कंपनी को खुद लगना चाहिए कि हाँ उनके साथ में ऐसा हो रहा है, क्योंकि जो इनके वजह से हुआ है वो पूरी कंपनी को हो रहा है, तुम अकेले थोड़ी ना हो, तुम ही तो दो दो सबको हो रहा है, उनको भी लगना चाहिए। तो इस तरह से उस कंपनी में वाद लाया जाना उचित है कि कंपनी के नाम से वाद गए कि कंपनी में हानि हो रही है जिसके कारण ये जिम्मेदार हैं। कंपनी का वाद जो इन्होंने दाखिल किया ये ये अपने अधिकारों का गलत फायदा उठा रहे हैं जिससे कंपनी को हानि हो रही है, तो ये इनके ऊपर केस नहीं कर सकते, वो कंपनी के नाम से कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब ये फॉस बनाम हरबोटल के वाद में प्रतिपादित किए गए इस विधिक सिद्धांत को मैकडॉगल बनाम गार्डिनर के वाद में भी लागू किया गया। ठीक है, इसमें क्या गया, इस वाद में निर्णय देते हुए न्यायाधीश मेलिश जे ने अभिकथन किया कि यदि कोई वाद किसी ऐसे कृत्य के लिए लाया गया हो जिसे करने का अधिकार कंपनी के बहुमत को प्राप्त था, या कोई कार्य अनियमित रूप से किया गया हो जिसे नियमित ढंग से करने का अधिकार कंपनी के बहुमत को था, तो कोई कार्य अवैध रूप से किया गया है जिससे कंपनी का बहुमत अपने अधिकारों के अंतर्गत वैध रूप से कर सकता था, तो ऐसे मामले में मुकदमेबाजी करना व्यर्थ होगा। इस प्रकार के मामलों में मामलों के निपटारे के लिए कंपनी की बैठक बुलाई जानी चाहिए ताकि बहुमत उस पर निर्णय ले सके। भैया उन्होंने ये कह दिया, देखो उन्होंने अगर उनके पास में जो अधिकार हैं वो अपने अधिकारों से उस कार्य को कर रहे हैं, अब उसमें क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है इसमें कोर्ट का कोई मैटर नहीं है। वो आप कंपनी में जाओ, कंपनी के सभी की बैठक करो, उसमें जाकर के इस मामले को सुलझाना चाहिए। आगे इस संदर्भ में एक वाद एडवर्ड बनाम हॉलीवल दो का उल्लेख कर देना भी आवश्यक है, जिसमें न्यायाधीश जॉकिंस एल जे ने फॉस बनाम हरबोटल के सिद्धांत की समीक्षा करते हुए निर्णय दिया कि कंपनी के प्रति किए गए किसी अपकार के लिए कंपनी को स्वयं ही वादी की हैसियत से वाद प्रस्तुत करना चाहिए। यदि कथित अपकार कोई ऐसा संव्यवहार है जिसे सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा कंपनी पर बंधनकारी बंधनकारी किया जा सकता था, तो उस कंपनी का कोई एक सदस्य इस वाद को नहीं चला सकेगा, क्योंकि यदि बहुमत उस कार्य के पक्ष में है तो उसका विषय में विवाद नहीं उठाया जा सकता। ठीक है दोस्तों, मतलब कि एक ही व्यक्ति है वो कंपनी के लिए जी जान लगा रहा है, लेकिन नौ व्यक्ति है वो कुछ नहीं कर रहे हैं। ये कंपनी का मैटर है, वो, वो कंपनी ही अगर चाहे तो वो ये वाद को ला सकती है, बाकी कोई एक व्यक्ति नहीं ला सकता, क्योंकि वो अल्पमत है, बहुमत नहीं है। बहुमत पक्ष के पास में अधिकार होता है कि वो अपने बहुमत शक्ति का फायदा उठा करके कोई भी कार्य कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। इस प्रकार पेवली डैश बनाम जेनसन के बाद में कंपनी का अल्पमत के सदस्यों द्वारा कंपनी तथा उसके तीन निदेशकों के विरुद्ध एक आधार पर क्षतिपूर्ति का वाद दायर किया गया। उन्होंने एक खादान को मात्र अट्ठारह दो हजार पाउंड में बेच दिया, जबकि उसका वास्तविक मूल्य लगभग दस लाख पाउंड था। अब न्यायालय में वाद को पोषणीय यानी कि मेंटेनेबल मानते हुए अभिकथन किया कि भले ही कंपनी के निदेशकों द्वारा बहुमत अंशधारियों के मत से उक्त खादान वास्तविक कीमत से बहुत कम मूल्य पर बेचने का प्रस्ताव पारित किया गया हो, लेकिन कंपनी को निर्देशकों के इस गलत उपेक्षापूर्ण निर्णय में हस्तक्षेप कर बिक्री को रोकना चाहिए था। ठीक है, क्योंकि कंपनी का सीधा सीधा यहाँ पर क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है। ठीक है, तो वह उसको रोकना चाहिए था। फॉस बनाम हरबोटल के निर्णय का औचित्य प्रतिपादित करते हुए न्यायाधीश लिंडले जे ने ब्राउन बनाम लॉ ट्रिनिडाड के बाद में अभिनिर्धारित किया कि यदि कंपनी के निदेशक उन्हें प्रदत्त शक्ति का अनुचित प्रयोग करते हैं, मतलब जो उनके पास में शक्तियां हैं उनको गैरकानूनी तौर से उनको यूज करते हैं, तो कंपनी को अंशधारियों की सभा बुलाकर साधारण प्रस्ताव द्वारा निर्देशकों के कंपनी को कार्यान्वित क्रिया से रोकना चाहिए। परंतु यदि निर्णय नियमानुसार हो तथा इसके कारण उत्पन्न होने वाली अनियमितता को सरलता से दुरुस्त किया जा सकता है तो अल्पमत की आपत्ति वाद योग्य नहीं है। It means कि अगर ऐसा कोई भी होता है और कंपनी की बैठक उस मामले को सुलझा देती है तो जो अल्पमत है, मतलब जो कम लोग हैं मत के खिलाफ हैं, ठीक है, जो जिन्होंने किसी मत पर अपनी कम वो दिया है, उन्हें लगता है कि गड़बड़ है, तो वो यहाँ पर कोर्ट में केस नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। भारतीय न्यायालयों ने भी फॉस बनाम हरबोटल के सिद्धांत को स्वीकार किया। भजेकर बनाम शिखर का वाद इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है। इस वाद के तथ्य इस प्रकार थे। किसी कंपनी के निदेशकों ने एक कंपनी को अपने प्रबंध अभिकर्ता के रूप में नियुक्त करने का प्रस्ताव पारित किया। अंशधारियों में कुछ अंशधारियों ने इस पर आपत्ति की, परंतु कंपनी की दो साधारण सभाओं में उस नियुक्ति को पुष्टि कर दी गई। फिर भी कुछ अंशधारियों द्वारा आधार पर वाद लगाया गया कि कंपनी द्वारा प्रबंध अभिकर्ता के रूप में नियुक्ति की गई थी। कंपनी एक नकली कंपनी थी, ऐसे उसे कार्य करने से रोका जाना चाहिए। न्यायालय ने कंपनी को आदेश दिया कि वह साधारण सभा आयोजित करे, जिसके अध्यक्षता न्यायालय द्वारा नियुक्त सभासद चेयरमैन करेगा। तदनुसार कंपनी ने साधारणतः सभा बुलाई, जिसमें न्यायालय द्वारा नियुक्त अध्यक्ष ने सदस्यों के समक्ष यह प्रस्ताव विचार, यह प्रस्ताव विचार के लिए रखा कि क्या कंपनी वाद चलाने और कार्यवाही को जारी करने के लिए सहमत है, परंतु उक्त प्रस्ताव सभा में अमान्य हो गया और अध्यक्ष ने इसकी सूचना न्यायालय को दे दी। न्यायालय ने निर्णय दिया कि इन परिस्थितियों में यह कहना कठिन है कि अल्पमत का प्रतिनिधित्व करने वाले कुछ अंशधारियों को यह कहने का अधिकार प्राप्त है कि कौन से व्यक्ति कंपनी के प्रबंध अभिकर्ता होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, इट मीन्स कि एक कंपनी में, ठीक है, किसी को भी वहाँ पर जाकर के डायरेक्टर बना दिया जाए, कुछ लोग तो आठ लोग सहमत हैं, मतलब कि सौ लोगों की कंपनी में से अस्सी लोग सहमत है और बीस लोग सहमत नहीं है, तो वो उसको दोबारा से मीटिंग बुला करके ये वहाँ पर प्रस्ताव रख सकते हैं कंपनी की साधारण सभा में कि भाई ये लायक नहीं है या फिर उसको निदेशक नहीं बनाना चाहिए। ठीक है, इसमें कोर्ट कुछ नहीं कर सकती। ठीक है, चलिए आगे है कि फॉस बनाम हरबोटल नियम के अपवाद। देखिए अब नियम के अपवाद क्या हैं उनको देख लेते हैं। Exceptional, exceptions to Foss versus Harbottle rule. देखिए बहुमत की इच्छा प्रत्येक स्थिति में प्रभावशील नहीं हो सकती। बहुमत का सिद्धांत वहीं तक लागू होता है जहां तक बहुमत निदेशकों के कार्यों का अनुसमर्थन करते हैं, परंतु कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें कितना भी, कितना ही बहुमत प्राप्त होने पर भी स्वीकार नहीं किया जा सकता। ऐसी दशा में प्रत्येक अंशधारी कंपनी को होने वाली हानि के लिए कंपनी का प्रतिनिधित्व करते हुए कंपनी के नाम पर वाद संगत, सं-, संस्थित कर सकता है। इन दशाओं का वर्णन अपवादों के रूप में किया गया है जो निम्नलिखित है। ठीक है, मतलब कि, अ, निम्नलिखित है वो मैं ऐसे ही बता देता हूँ। इसमें क्या है कंडीशन दोस्तों, इसमें यह है कि अगर एक कंपनी में जो बहुमत है वो कुछ कार्य कर रहा है, ठीक है, लेकिन वो इलीगल तौर से कर रहा है या फिर उसका कंपनी को फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो जो अल्पमत है, जो कुछ ही लोग वाला जो पक्ष है, वो कंपनी की तरफ से, कम, एज ए कंपनी की तरफ से कोई भी केस दायर कर सकता है। ठीक है, क्योंकि ये सिद्धांत भी है कि बहुमत जो लोग हैं, भले ही उनके पास से बहुमत है, उनके निर्णय हमेशा सही भी नहीं हो सकते। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा फॉस बनाम हरबोटल का सिद्धांत। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर हम इसी को यहीं पर समाप्त करेंगे। ठीक है दोस्तों, आपको करना क्या है आपको पता ही है। ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, डोंट वरी, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर भी कोई समस्या का प्रॉब्लम आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट जरूर करें, ठीक है। वीडियो को कर दीजिए लाइक, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे channel lawlifebymd को, और बेल आइकन प्रेस करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें, ये रिक्वेस्ट है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।